Welcome to the second part of construction of quadrilaterals for class 8. आज हम Quadrilateral बनाएंगे जहां फोर Sides और diagonal दिया होगा। क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। Construct a quadrilateral park where PA equals 5.5 centimeters, AR equals 6.5 centimeters, RK 5 centimeters, KP 4 centimeters and PR equals 7 centimeters. सबसे पहले एक देखेंगे, रफ डायग्राम बनाएंगे जहां आपका एक Quadrilateral है। Suppose this is a quadrilateral PARK। देखिए पार्क उसका नाम है और आप एक रफ फिगर पहले बनाएंगे। इससे आपको ये पता लगेगा कि हमें कहां कहां किस तरीके से दिया हुआ है डेटा। अब देखिए PA equals 5.5 centimeters, AR आपका दिया है 6.5 centimeters, RK 5 centimeters, KP 4 centimeters और एक और चीज आपको दी है वो है डायगोनल PR। अब देखिए PR diagonal आपका दिया है 7 सेंटीमीटर्स। ये आपका गिवन डेटा है इस क्वेश्चन का। इसको यूज करते हुए हमें फिगर बनानी है। तो ऐसे क्वेश्चंस में सबसे पहले ये बेस रखते हैं PR, मतलब जो गिवन डायगोनल है उसको आप बेस लेंगे। जैसे कि देखिए 7 सेंटीमीटर्स की एक लाइन लेंगे हम यहां से, ये, ये आपका बेस हुआ PR। और देखिए PR बनाने के टाइम आपको ध्यान रखना है कि एक तरफ 4 सेंटीमीटर्स का आर्क है और R से 5 सेंटीमीटर्स का आर्क है, तब आपको K पॉइंट मिलेगा। तो देखिए यहां से P to K distance 4 centimetre arc लेकर हम P पॉइंट से कट करेंगे, एक आर्क बनाएंगे P पॉइंट से और फिर 5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस रख के R से बनाना है। अच्छा, और ये आर्क्स को देखिए थोड़ा सा बड़ा रखेंगे क्योंकि हमें नहीं पता इंटरसेक्शन पॉइंट कहां पर आएगा आपका। तो ये 5 सेंटीमीटर्स लेंगे और ये आर से कट किया। ये देखिए अभी भी नहीं आया, इसलिए हमें थोड़ा सा और लंबा लेना चाहिए था। ये 4 वाले आर्क को, 4 वाले आर्क को हम थोड़ा सा और एक्सटेंड कर देंगे। इंटरसेक्शन पॉइंट जहां होगा वो आपका पॉइंट होगा K। ये देखिए आर और K का डिस्टेंस था 5 सेंटीमीटर्स, ये आपने देखिए यहां से लिया आर के 5 सेंटीमीटर्स और P से लेके K था 4 सेंटीमीटर्स जिस पे आपने एक आर्क कट किया था, ये था P के 4 सेंटीमीटर्स।
अब देखिए नीचे वाले ट्रायंगल को देखिए अगर हम पी ए आर, तो आपके पास पी आर बेस तो रेडी है ही है। आप 5.5 अगर पी से कट करेंगे डिस्टेंस और आर से 6.5, आपको पॉइंट ए मिल जाएगा। तो देखिए 5.5 लेंगे और हम कट करेंगे उसको पी से, एक आर्क बनेगा पी से, पॉइंट पी से, और एक आर्क बनेगा ए आर से 6.5 डिस्टेंस लेकर। 6.5 डिस्टेंस आपने लिया और एक आर्क कटा, ये देखिए इस तरीके से। अब आप देखिए ये आपका जो मिला है पॉइंट, ये आपका पॉइंट है ए। ए पॉइंट आपका इस तरीके से मिलता है। और देखिए आपने ये देखा यहाँ पर पी के आपका 4 सेंटीमीटर्स है, आप यहाँ से देख लीजिए, आर के 5, पी ए डिस्टेंस 5.5 और इधर है आपका ए आर डिस्टेंस 6.5। तो इस तरीके से आपकी ये कंस्ट्रक्शंस होती हैं जिसमें ये आपका डायगोनल मेन था जिसको आपने बेस बनाकर यूज किया और फिर आपने कंस्ट्रक्शन शुरू करी। देखिए सबसे पहले आपको देखना है कि आपके पास क्या-क्या दिया है गिवन डेटा, सारी Sides दी हैं और एक डायगोनल दिया है। डायगोनल को आप बेस बना के करेंगे, बी पी आर को बेस बनाया और फिर आपने एक ट्रायंगल ऊपर कंस्ट्रक्ट किया पी के आर और एक ट्रायंगल नीचे कंस्ट्रक्ट किया पी ए आर। इस तरीके से आपका ये Quadrilateral बनता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखते हैं। एक और क्वेश्चन करने से आपका कंसेप्ट काफी क्लियर होगा और आप इस तरीके के कंस्ट्रक्शंस को बहुत इजीली कर पाएंगे। सेकेंड क्वेश्चन है construct a quadrilateral star where S A equals 6.5 centimetres, S T equals A R equals 5 centimetre, A T equals 6 centimetre, R S equals 3.5। देखिए यहाँ भी आपको सबसे पहले एक रफ फिगर जरूर बनानी है। आप कैसे भी शेप का Quadrilateral ले लीजिए, कोई भी शेप हो जाएगा उससे। अभी आपको क्योंकि पता नहीं कि आपके Quadrilateral का क्या शेप आएगा, आपको सिर्फ ये समझने के लिए करना है कि आपको जो जो दिए हुए हैं डायमेंशंस वो कहाँ कहाँ आएंगे। अब देखिए दिया है S T A R, S T A R, एक तो सीक्वेंस में आपको नाम देना है, फिर आपको सबसे पहले दिया हुआ है एस ए। अच्छा, अब एस ए यानी डायगोनल आपको सबसे पहले दिया है। एस ए है आपका 6.5 सेंटीमीटर्स।
एस टी और ए आर आपको इक्वल दिए हैं, एस टी और ये ए आर आपको साइड इक्वल दी है, ये है 5 और ये भी 5। अब क्योंकि ये रफ फिगर है इसलिए इतना कोई फर्क नहीं पड़ेगा इससे। ए टी इक्वल्स 6 सेंटीमीटर और आर एस आपको दी है 3.5। अब इतना देख के आपको ये समझ जाना चाहिए कि आपको बेस लेना है एस ए का और फिर एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करना है एस आर ए ऊपर और एक ट्रायंगल आएगा नीचे एस टी ए। तो सबसे पहले हम बेस लेंगे 6.5 सेंटीमीटर्स का। अच्छा, अब ये यहाँ पर ये याद रखने वाली बात है कि इस कंस्ट्रक्शन को पेज के थोड़ा सा बीच में करें, क्योंकि इसमें एक ट्रायंगल आपका नीचे की तरफ बनेगा और एक ऊपर की तरफ। अब देखिए हमने एस और ए का जब बेस बना लिया, आर पॉइंट निकालने के लिए हमें एस आर डिस्टेंस यानी 3.5 हमें रेडियस लेना है 3.5 का, और एक आर्क कट करेंगे हम एस पॉइंट से, क्योंकि आर एस का डिस्टेंस हमारा है 3.5। अब इस आर्क को आप लंबा करके छोड़ दीजिए। ए आर, क्योंकि अभी हमें आर पॉइंट निकालना है, ए आर का डिस्टेंस है 5 सेंटीमीटर्स। आप 5 सेंटीमीटर्स रेडियस लीजिए और ए से एक आर्क कट करिए। जहां पर ये आर्क्स इंटरसेक्ट करते हैं ये आपका रिक्वायर्ड पॉइंट आर है। और ये देखिए इस तरीके से आपका एक तो ऊपर का ट्रायंगल कंप्लीट हो गया और ये आपको पॉइंट मिल गया आर। अब आपका पास एस, ए और आर तो तीनों आ गए, बचा टी पॉइंट। टी के लिए एस और टी का डिस्टेंस है 5 सेंटीमीटर्स। फिर से आप 5 सेंटीमीटर्स लीजिए। अब आपको एस से एक आर्क कट करना है 5 सेंटीमीटर्स के डिस्टेंस को मेंटेन करते हुए, और टी से आपका ए डिस्टेंस है 6, यानी ए टू टी आपको 6 सेंटीमीटर का डिस्टेंस लेना है और इस तरीके से आप इसको आर्क्स को कट करिए। ये देखिए अभी भी आर्क्स इंटरसेक्ट नहीं किए, हम पहले वाला 5 सेंटीमीटर का डिस्टेंस वापस मेंटेन करेंगे और इस आर्क को एक्सटेंड करेंगे। आर्क्स को थोड़ा लंबा रखना ही अच्छा रहता है। और ये देखिए ये आपका रिक्वायर्ड पॉइंट मिल गया था टी, और इसे ज्वाइन करने से आपका Quadrilateral कंप्लीट होता है। देखिए एस टी है आपका 5 सेंटीमीटर्स, ए टी देखिए यहां पर आपका टी ए या ए टी, इसे 6 centimetres, A R 5, R S 3.5 और आपका जो सबसे इंपॉर्टेंट था वो था बेस 6.5।
तो आपने देखा कि किस तरीके से Quadrilaterals बनते हैं जब आपको फोर Sides और एक डायगोनल दिया होता है। चाहे आपको इस बार ए आर ए एस दिया है, अगर आपको अगली बार आर टी देंगे तब भी आप उसे बेस लेके फिर करेंगे। हमेशा दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगी कंस्ट्रक्शन। पहले ऊपर एक ट्रायंगल बनेगा और फिर नीचे एक ट्रायंगल बना के इस तरीके से आपका Quadrilateral बनेगा। Hope you like this session. आगे आने वाले एपिसोड्स में हम और तरीके के Quadrilaterals बनाना सीखेंगे जब दो एडजेसेंट Sides और तीन एंगल्स दिए होंगे, या तीन साइड दो डायगोनल्स दिए होंगे, या तीन साइड और दो इंक्लूडेड एंगल्स दिए होंगे। आगे आने वाले एपिसोड्स में आपको geometry में बहुत सारी Constructions देखने को मिलेंगी। So stay tune to ideainfini.
Hope you are liking all our videos. So send in your suggestions and queries in the comment box. Share the videos with your friends and press the bell icon for the latest information on all the videos of Maths and English. And don't forget to subscribe the channel ideainfini.